हेलो दोस्तों, shanvipatel के इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में दिए गए बेल बटन को दबाना ना भूलें, जिससे मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। दोस्तों हम सीख रहे हैं Photoshop और Photoshop में टूल्स को देख रहे हैं। आज का टूल देखते हैं दोस्तों, eyedropper tool, colour sample tool, ruler tool, note tool. दोस्तों यहाँ पे दो टूल बच जाते हैं, three D material eyedropper tool और कॉन्क टूल। इस दो टूल का जब हम थ्री डी थ्री डी पर काम करेंगे, जैसे यहाँ पे ऑप्शन है थ्री डी का, इसमें काम करेंगे तो हम आपको यहाँ पे बताएंगे। तो आज का ये जो टूल है eyedropper tool, colour sample tool, ruler tool, note tool, इस चार टूल को देखते हैं कैसे यूज करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक इमेज खुला हुआ है। आई ड्रॉपर टूल का काम दोस्तों होता है कि कहाँ कहीं से भी आप आई ड्रॉपर टूल की मदद से कलर पिक कर सकते हैं। आप यहाँ से भी पिक कर सकते हैं, यहाँ से कर सकते हैं, इस एरिया में कहीं से भी कलर पिक कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं, फेस पे से कर सकते हैं, कहीं से भी कर सकते हैं। और वही कलर को कहीं दूसरे जगह पे प्लेस करना हो तो आई ड्रॉपर टूल का काम होता है। मान लीजिए हम आपको करके दिखाते हैं, हमने ये कलर यहाँ से नीचे से ये कलर को पिक करते हैं, यहाँ से आई ड्रॉपर सेलेक्ट किए और यहाँ से कलर पिक किए और यहाँ पे पेंट बकेट टूल को सिलेक्ट करते हैं। हम दोस्तों आगे आपको बताएंगे पेंट बकेट टूल का कैसे यूज करते हैं। हम यहाँ पे एक यूज करके दिखाते हैं। पेंट बकेट टूल को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जहाँ पे हमने जो कलर यहाँ से पिक किए थे वही यहाँ भी कलर पिक हो गया। आप जहाँ पे क्लिक करिए वो कलर ऑटोमेटिक वो पिक हो जाएगा। ये देखिए, जो नीचे हमने कलर पिक किए थे वही सारे में कलर हो गया। तो इस टाइप से आई ड्रॉपर टूल का काम होता है। आगे का टूल है दोस्तों colour sample tool. Colour sample tool का क्या काम होता है, हम कंट्रोल जेड करते हैं इसको। दोस्तों कलर सैंपल टूल का बहुत अच्छा काम होता है। अगर आप प्रिंटर के यहाँ काम करते हैं, ब्रांड पे कोई कलर काम कर सक करते हैं तो वहां पे कलर पिकर का बहुत ज्यादा यूज होता है, क्योंकि आप उसको कलर को चेंज नहीं कर सकते हैं। कलर सैंपल आपको लेना है तो इस कलर सैंपल टूल का यूज किया जाता है। कलर सैंपल टूल का आप यहाँ पे किसी भी एरिया पे क्लिक करके उसका कलर का सैंपल ले सकते हैं। आप मान लीजिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, जो ही क्लिक करते हैं ये आपको एक पैनल खुल के आता है और यहाँ पे कलर दिखाता है। आप देख सकते हैं हमने एक जगह क्लिक किए हैं, यहाँ पे आर जी बी कलर को दिखा रहा है। अगर आप इस इमेज को सी एम वाई के करते हैं तो सी एम वाई के कलर दिखाएगा, लेकिन ये आर जी बी कलर है इसलिए यहाँ पे एक पैनल बन गया आर जी बी का। और यहाँ पे देखिए एक डॉटेड बन गया, मतलब हमने यहाँ पे कलर को पिक किए हैं। इसका कलर जो वन एक सौ पंद्रह एक सौ अट्ठासी है, ये कलर का पॉइंट है। अगर मान लीजिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, ये दूसरा पैनल बन गया और यहाँ पे देखिए सेकंड एक जो ड्रॉपर है, सेकंड ड्रॉपर बन गया। और यहाँ पे क्लिक करते हैं, एक देखिए थर्ड बन गया है और यहाँ पे एक थर्ड का ऑप्शन भी आ रहा है। फोर्थ को हम मान लीजिए यहाँ पे क्लिक करते हैं, तो ये फोर्थ बन गया यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए इसके इमेज पे भी ये कलर बन गया। तो ये काम होता है दोस्तों, अगर कलर सैंपल लेना है आप कहीं से भी क्लिक करके ले सकते हैं, जरूरी नहीं है चार्ज है। हमने छह जगह क्लिक किए, देखिए छह पैनल बना हुआ है और सभी का कलर यहाँ पे डिफाइन कर रहा है। और यहाँ पे कहाँ कहाँ पे हमने क्लिक किए वहां पे भी ये दिखा रहा है कि हम यहाँ पे क्लिक किए, यहाँ पे किए, यहाँ किए, यहाँ किए, यहाँ किए। ये दोस्तों होता है कलर सैंपल लेने के काम। RulerTool का क्या काम होता है दोस्तों? RulerTool का काम होता है दो तरीके से किया जाता है दोस्तों। क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपको इमेज की साइज लेना है, अगर मान लीजिए हमें नहीं पता है इस इमेज की साइज, यहाँ से लेके यहाँ तक ड्रैग करिए। आप ज्यों ही ड्रैग करते हैं यहाँ पे इसकी साइज आ जाता है। और हमने इस जो पैनल खुला था उसको हमने बंद कर दिया, उसको आप यहाँ से ला लीजिए, इन्फो करके ऑप्शन होता है, आप इन्फो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, इसकी साइज देखिए दोस्तों यहाँ पे आ रहा है। अगर यहाँ से क्लिक करते हैं, ये देखिए दोस्तों यहाँ से यहाँ तक की साइज दे रहा है, विड्थ और हाइट। ये देखिए इधर से लेते हैं, ये देखिए ऊपर से भी ले सकते हैं, कहीं से भी ले सकते हैं। उसका साइज आपको यहाँ ऊपर देख सकते हैं, इसकी हाइट इतना दे रहा है। अगर आप मान लीजिए हमको इसकी आई को नापना है, यहाँ से इसकी डिस्टेंस कितना खुली हुई है, तो ये देखिए यहाँ पे नब्बे पिक्सल खुली हुई है, जो नाइन जीरो है। इस तरह से आप फेस को भी नाप सकते हैं, यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस, कान को भी नाप सकते हैं। ये मेजर करने के लिए काम आता है दोस्तों। और इसका एक और अच्छा काम होता है इसका दोस्तों, अगर मान लो किसी को रोटेट करना है, अगर ये इमेज को लेते हैं दोस्तों, मान लीजिए हम इस इमेज को लेते हैं। अभी क्या है दोस्तों, ये जो है थोड़ा सा टिल्ट है, ये इमेज सीधा नहीं है। अगर आपको सीधा करना है तो इस टूल का काम किया जाता है दोस्तों। यहाँ से यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन खुल के आ गया, स्ट्रेंथ लेयर।
इस पे जो ही क्लिक करते हैं ये इमेज देखिए रोटेट हो गया, मतलब जितना टेढ़ा इमेज था वो सीधा हो गया है। इसका दो टाइप से काम किया जाता है, एक तो इमेज को अगर सीधा करना हो तो इस यूज किया जाता है, या तो आप मेजर करने के लिए। ये दोस्तों लेटर पे भी काम करता है। मान लीजिए कोई भी लेटर लेते हैं हम, अब जैसे दोस्तों इस जो टूल है RulerTool का यहाँ पे भी यूज किया जाता है। अगर मान लीजिए ये टेक्स्ट लिखा हुआ और ये देखिए थोड़ा सा टेढ़ा दिख रहा है, इसको आपको सीधा करना लाइन को, तो इसका कैसे यूज करेंगे, यहाँ इसको ड्रैग करिए इस लाइन पे और यहाँ से क्लिक कर दीजिए। जो ही क्लिक करते देखिए ये सीधा बन गया, बिल्कुल सीधा बन जाएगा। तो ये RulerTool का दो टाइप से यूज किया जाता है। आगे देखते हैं दोस्तों NoteTool. NoteTool का यूज क्या होता है दोस्तों? NoteTool का यूज दोस्तों होता है, मान लीजिए इस इमेज पे लेते हैं और NoteTool का दोस्तों काम क्या होता है कि हमको यहाँ पे इस इमेज पे कोई भी नोट लिखना है। अगर हम कहीं भेज रहे हैं, हम चाहते हैं इस पे कोई नोट लिख के दें और वहां पे वो बंदा जो ही Photoshop में खोलेगा उसको वहां पे नोट दिख जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, कहीं पे भी क्लिक करके लगा सकते हैं। क्लिक किए हमने और जो ही क्लिक किए हमने यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है नोट लिखने के लिए। हम यहाँ पे लिख देते हैं कोई भी, हम लिख देते हैं, हमने ये नोट लिख दिए और इसको हम क्लोज कर देते हैं। अब क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक नोट बन के बना हुआ है और ये हम सेव कर देते हैं। जो ही हम सेव करते हैं ये नोट यहाँ पे सेव हो जाता है और जब वहाँ पे कोई भी खोलेगा इसको Photoshop में तो वहां पे ये दिख जाएगा और जो ही इस पे डबल क्लिक करेगा तो यहाँ पे देखिए नोट खुल के आ जाएगा कि हमने क्या लिखे थे। या इस पे राइट बटन जो ही क्लिक करिए, राइट बटन करके ओपन का ऑप्शन होता है, राइट बटन ओपन नोट। ये देखिए दोस्तों खुल के आ गया नोट। तो ये नोट लिखने के लिए काम होता है।
तो दोस्तों ये वीडियो मेरा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ दिए गए बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि मैं कोई भी नया वीडियो लगाऊं तो आपको अपडेट तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.